हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे ही होंगे। तो आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आप सभी के साथ में फ्राई poha recipe, bilkul aasan और सिंपल तरीके से। तो चलिए बिना देर किए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पोहे को भूनेंगे। तो मैं यहाँ पे तीन कप पोहा ले ली हूँ अच्छे से साफ करके। तो इसको हम बिना तेल के भून लेंगे। तो ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भून लेना है। तो लीजिए पोहे को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लिए हैं और अब इसको हम तेल में फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पोहे को हम किस तरह से भूने हैं, बस इतना ही भूनना है। तो यहाँ पे हम दूसरे पैन में तेल डाल लेंगे तीन से चार चम्मच और इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स भूनेंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ी सी ले लिए हैं मूंगफली का दाना, इसको हल्का सा भून लेंगे। अभी हल्का सा भुन गया है तो इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे पंद्रह से बीस काजू और इसको भी भून लेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स को ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा ही भून लेना है। और अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा मुनक्का, इसको भी हल्का सा भून लेंगे। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे हमारी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकेगी। तो ड्राई फ्रूट्स को हम भून के एक प्लेट में निकाल लिए हैं और यहाँ पे गरम तेल में वन टीस्पून राई और लाल सूखी मिर्च एक और दो से तीन हरी मिर्च कट करके इसको हम डाल लिए हैं और साथ ही में आठ दस करी पत्ते भी डाल लिए हैं। तो मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को डाल के हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो प्याज को भी ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा इसको भून लेना है। तो लीजिए प्याज को हम हल्का सा भून लिए हैं और अब इसमें हम ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसी में। और अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो मैं यहाँ पे वन टीस्पून काला नमक डाल ली हूँ। आप चाहें तो नमक कोई भी डाल सकते हैं। अगर आपको काला नमक नहीं पसंद है तो काले नमक की जगह आप सफ़ेद नमक डाल सकती हैं।
और इसी के साथ अब इसमें हम डाल देंगे भुना हुआ पोहा, यानी चूड़ा, और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए एक मिनट तक इसी में भूनेंगे। तो ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि पोहा पहले से भुना हुआ है और सारी चीज़ें पकी हुई है। तो इसी के साथ इसमें हम भुना हुआ ड्राई फ्रूट्स भी डाल लिए हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप बिल्कुल मत भूलिएगा। तो लीजिए, poha fry हो चुका है और इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में सर्व करने के लिए। तो हमारी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे इस तरीके से एक बार poha fry करके आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends and take care, thanks for watching.